ये वीडियो हरियाणा के नूह से है कि कैसे ये बच्चे स्कूल में एग्जाम्स देने के समय को अपने साथियों को, अपने परिवारजनों को जा जा करके फर्रे पकड़ा रहे हैं। जिस शिक्षा व्यवस्था में हम अपने बच्चों को भेजते हैं, क्या वो सही जगह है भी अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए या नहीं? अगर ये वीडियो बिहार के किसी इलाके से वायरल हुई होती ना, तो आप देखते कि ये पूरे देश में फैल चुकी होती, ये एक नेशनल मुद्दा होता। अपने साथियों के द्वारा चीटिंग्स ले लेकर के अपने पेपर्स लिखते हैं और उसके बाद टॉपर बनेंगे, और उनके बाद जब इनसे पूछा जाएगा कि तुम्हारा फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, तो आपको ये वाला मीम नजर आएगा, आए बैगन। और उसके बाद भी कोई टीचर वहां पे खड़ा नहीं है सिक्योरिटी के लिए। तो क्या इस प्रकार से हरियाणा की सरकार, मनोहर लाल खट्टर की सरकार एग्जाम्स करवाती है? आपने राइट्स कई तरीके के सुने होंगे कि इस चीज का दंगा हो गया, हिंदू मुसलमान का दंगा हो गया, जातिवादी दंगा हो गया, लेकिन आपने कभी इस प्रकार के दंगे के बारे में नहीं सुना होगा। लेकिन ये चीटिंग्स का दंगा है। नमस्ते, मेरा नाम नीतीश ठाकुर है। एक बार फिर आप Khabre Bharat देखना शुरू कर चुके हैं। बिहार की शिक्षा व्यवस्था के ऊपर टिप्पणी करते हुए तो आपने देश के बड़े-बड़े दिग्गजों को देखा होगा, और हमारी शिक्षा व्यवस्था को अचर बताने के लिए तो हर एक व्यक्ति कार्य करता है। हालांकि शिक्षा व्यवस्था अचर है भी, इसमें कोई विस्मयादिबोधक चिन्ह नहीं है, लेकिन जब पूरे देश में अन्य किसी इलाके में कोई समस्या हो तो किसी के मुंह से उफ तक नहीं निकलती है। और इस बार मैं जो आपको एक वीडियो दिखाने वाला हूं वो देख करके आपको संदेह होगा कि जिस स्कूल में या फिर जिस शिक्षा व्यवस्था में हम अपने बच्चों को भेजते हैं, क्या वो सही जगह है भी अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए या नहीं। ये वीडियो हरियाणा के नूह से है। जी हां, वही नूह जहां पर हिंदुओं के ऊपर पत्थर बरसाए गए थे, जिस नूह का इतिहास हमेशा से मटमैला रहा है।
नीट पेपर बारी हो गए।
तो देखा आपने इस वीडियो को कि कैसे ये बच्चे स्कूल में एग्जाम्स देने के समय अपने साथियों को चीटिंग पेपर्स पकड़ा रहे हैं और स्कूल के ऊपर कैसे चढ़ करके उपद्रव मचा रहे हैं। कोई वहां पे चढ़ रहा है, उतर रहा है, किसी टीचर को कोई फर्क नहीं पड़ता है। वहां पे एक पूरी की पूरी जमात खड़ी है और वो अपने दोस्तों को, अपने साथियों को, अपने परिवारजनों को जा जा करके फर्रे पकड़ा रहे हैं और उसके बाद भी कोई टीचर वहां पे खड़ा नहीं है सिक्योरिटी के लिए। तो क्या इस प्रकार से हरियाणा की सरकार, मनोहर लाल खट्टर की सरकार एग्जाम्स करवाती है? क्या इस प्रकार से आपका कार्य होना चाहिए? शिक्षा व्यवस्था के ऊपर टिप्पणी करने तो हम, आप लोग हमेशा आते हैं बिहार की शिक्षा व्यवस्था को हमेशा नीचा दिखाने के लिए। अगर ये वीडियो 100% मैं कह रहा हूं, अगर ये वीडियो बिहार के किसी इलाके से वायरल हुई होती ना, तो आप देखते कि ये पूरे देश में फैल चुकी होती, ये एक नेशनल मुद्दा होता। लेकिन क्योंकि ये हरियाणा में हुई, क्योंकि ये एक हिंदी पट्टी राज्य है, तो ये दोगलापन कैसा, इसके ऊपर कोई डिबेट नहीं। हरियाणा के नूह में खुलेआम इस प्रकार से चीटिंग का दंगा हो रहा है। आपने राइट्स कई तरीके के सुने होंगे कि इस चीज का दंगा हो गया, हिंदू मुसलमान का दंगा हो गया, जातिवादी दंगा हो गया, लेकिन आपने कभी इस प्रकार के दंगे के बारे में नहीं सुना होगा। लेकिन ये चीटिंग्स का दंगा है। और क्या हम अपने बच्चों को इन स्कूलों में सरकार के भरोसे जो छोड़ के आते हैं, वहां की शिक्षा व्यवस्था के ऊपर भरोसे छोड़ के आते हैं, या फिर वहां के टीचर्स के भरोसे छोड़ के आते हैं, तो क्या हम उन्हें सही जगह छोड़ रहे हैं? जिन बच्चों को जहां जाकर के पढ़ाई करके ठीक तरीके से एग्जाम्स देने चाहिए, वहां पर वो बच्चे पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, बल्कि वहां पर जा करके अपने साथियों के द्वारा चीटिंग्स ले लेकर के अपने पेपर्स लिखते हैं और उसके बाद टॉपर बनेंगे। और उनके बाद जब इनसे पूछा जाएगा कि तुम्हारा फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, तो आपको ये वाला मीम नजर आएगा, आए बैगन। तो इस तरीके से क्या हमारा स्कूल और शिक्षा व्यवस्था चलेगा? और हरियाणा गवर्नमेंट से मैं कहना चाहता हूं कि अगर आप हमारे बच्चों को ठीक तरीके से पढ़ाने की जिम्मेदारी ले सकते हैं तो पढ़ाइए। आप हमारे बच्चों के बारे में ठीक तरीके से सोचिए, उनकी शिक्षा व्यवस्था के बारे में सोचिए, उनके आगे बढ़ने के बारे में सोचिए। इस प्रकार से हमारे बच्चों को चीटिंग्स देकर के पास करवाने के लिए, अपने डेटा को हाई बनवाने के लिए, ठीक है, और अपने आप को कर्नाटका केरला की एजुकेशन पॉलिसी से ऊपर बताने के लिए इस प्रकार का ढोंग मत करिए। क्योंकि अगर ये बच्चे इस तरीके से पास होंगे तो आप भी जानते हैं कि ये बच्चे आगे जाकर के डिप्टी कलेक्टर नहीं बनेंगे, ये बच्चे आगे जाकर के कोई छोटी मोटी नौकरी ही करेंगे और अन्यथा ये रोजगार के लिए रोएंगे और फिर आप ही की सरकार के ऊपर एक कलंक लगेगा। तो इस बात को सोच करके इस शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने का प्रयास करिए और एक बार इस वीडियो को देख लीजिएगा मनोहर लाल खट्टर जी, क्या पता इसमें आपको अपने बच्चे नजर आ जाएं। खैर, आप माता पिता या फिर हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं, हरियाणा की इस चीटिंग वाली वीडियो को देख करके क्या सोचते हैं और इस आए बैगन वाले मीम को देख करके क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगली वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय बिहार।